नमस्कार किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे नौ सौ रुपये पैकेट कहाँ पे बिका है आलू और ये हंड्रेड परसेंट सत्य है। तो देखिए, आलू में जब भी तेज़ी आती है हर किसी को फ़ायदा रहता है, चाहे वो व्यापारी हों, कोल्ड वाले हों, किसान हों या आड़ती हों। किसान को अपनी लागत का अच्छा मूल्य मिलने लगता है, आड़तियों को और कोल्ड वालों को नगद पैसा आने लगता है और व्यापारियों को भी मुनाफा होने लगता है। लेकिन इसके बीच में कुछ लोग ऐसे हैं कि जैसे ही आलू में तेज़ी दिखी और उन्होंने व्हाट्सएप ग्रुपों में या फेसबुक ग्रुपों में या फिर अच्छे यूट्यूब वाले जो काम कर रहे हैं किसान भाइयों के लिए, उनकी कमेंट में जाके उल्टा सीधा लिख देना कि इन यूट्यूब वालों से दूर रहें, कोल्ड में आलू बहुत है, किसान भाई आलू बेच लें, मतलब बहुत कुछ बातें करते हैं। तो वो कुछ ही लोग हैं, इनकी बातों में हम नहीं आते हैं। फिलहाल आज की इस वीडियो में बात करेंगे किस मंडियों में आया उछाल, क्योंकि ज़्यादातर मंडियों में उछाल देखने को आज मिला है और आवक में काफ़ी गिरावट देखने को मिली है। अब देखिए, आवक तो काफ़ी देखने को कम मिल ही रही है मंडियों में, लेकिन इसके साथ साथ जो पहले रेट स्थिर बना हुआ था अब उससे ऊपर आने की तो और बढ़ रहा है। लेकिन अगर गिरावट आनी थी तो मार्केट अभी काफ़ी गिरावट हो जाता, लेकिन अब ऐसा नहीं लग रहा है। तो आज की इस वीडियो में आपके लिए मैं बहुत कुछ बातें करने वाला हूँ। तो किसान भाइयों, मैं Vikas Gaur, real farmer education channel में आपका स्वागत है और सभी किसान भाइयों के लिए ईद की बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आज की इस वीडियो में सबसे पहले किसान भाइयों बात करते हैं कुछ मंडियों के बारे में, क्योंकि मंडियों के भाव से हम बात करेंगे। देखिए, अब रही बात आलू का नौ सौ रुपये पैकेट कहाँ बिका है, तो वो बिका है आज़ादपुर मंडी में। सूर्य आलू नौ सौ रुपये यहाँ पे बिका है और आज आज़ादपुर मंडी दिल्ली में सत्तर गाड़ी के आसपास बताई जा रही है, नौ गाड़ी बैलेंस बचा है। और संभल का जो आलू है वो आज दो गाड़ी पहुंचा है, केवल दो गाड़ी संभल से। अब इसका क्या ही कारण है जो संभल से दो गाड़ी पहुंचे, इसके कारण बहुत हैं। देखिए, जहाँ पे मैं संभल में गया था वहाँ जो मुस्लिम भाई थे उनका रमज़ान चल रहा था, ठीक है। तो मुझे तो लग रहा नहीं है कि ईद के चक्कर में उन्होंने कोई गाड़ी लोड की हो। उन्होंने आज के लिए, यानी जो आज दिल्ली में गाड़ी पहुंची है वहाँ कोई लोड ही नहीं की होगी, क्योंकि उनके रमज़ान चल रहे हैं, आज ईद की वजह से वहाँ गाड़ी इस वजह से कम पहुँची है। मुझे लग रहा है सोमवार को गाड़ी बढ़ती हुई दिखेंगी यहाँ पे। तो और तुम्हारे अलीगढ़ से भी पाँच गाड़ी हैं, अब कोल्ड खुल जाएंगे, कोल्ड से भी गाड़ी पहुँचेंगे। तो देखिए, आज़ादपुर मंडी में सूर्या बिका है सात सौ से लेके नौ सौ रुपये पैकेट। अब काफ़ी लोग कहेंगे सात सौ से नौ सौ कैसे है, दो सौ रुपये का। तो देखिए, जैसा आलू वैसा भाव। चौरासी वाला जो बढ़िया क्वालिटी का आलू है वो साढ़े आठ सौ नौ सौ रुपये बिक रहा है। संभल वाला बिक रहा है साढ़े सात सौ साढ़े आठ सौ रुपये तक, और अलीगढ़ वाला बिक रहा है सात सौ साढ़े सात सौ रुपये तक बढ़िया क्वालिटी का, और हो सकता है एक दो आठ सौ भी बिका है। चिप्सोना की बात करें छः सौ से छः सौ अस्सी सात सौ रुपये तक बिक रहा है। और शमशाबाद का और संभल के अगर हाईब्रिड की बात करें, संभल का हाईब्रिड बिक रहा है साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये, बढ़िया वीआईपी क्वालिटी का, लेकिन अच्छी क्वालिटी अब बची नहीं है संभल में। और शमशाबाद का आलू तीन सौ दो है, वो बिक रहा है किसान भाइयों छः सौ से छः सौ साठ सत्तर अस्सी रुपये तक बिक रहा है आसानी से, बढ़िया क्वालिटी का। तो दिल्ली मंडी में काफ़ी तेज़ी देखने को मिली है और आज गाड़ी केवल सत्तर पहुंची है, बैलेंस नौ गाड़ी लगा के, यानी लगा के जो गाड़ी बैलेंस है उसको लगा के सत्तर गाड़ी है ये। अब आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा माल रहने वाला है, आलू आज नहीं बचेगा बिल्कुल भी।
और जब है ये हाल कि कुछ हो सकता है कुछ मुस्लिम भाइयों की ईद हो, इस वजह से वो उनकी आड़त बंद हो, इस वजह से भी गाड़ी वहाँ कम पहुँची हो। आप समझे नहीं हो बात को। जैसे दिल्ली मंडी में कुछ हमारे मुस्लिम भाई हैं, उन्होंने क्या पता अपनी आड़त बंद कर दी हो और जो किसान उनकी दुकान पे आलू ले जाने वाले हों, उन्होंने सोचा होगा कि हमारे मुस्लिम भाइयों की दुकान खुलेगी नहीं तो मैं वहाँ आज गाड़ी लेके नहीं जाता हूँ, तो इस वजह से भी गाड़ी कम हो सकती है। मेरे आ, सोचने वाले हिसाब से बता रहा हूँ, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। और अब किसान भाइयों बात करते हैं फर्रुखाबाद मंडी में। फर्रुखाबाद मंडी में आज 20-25 मतलब 25 गाड़ी के आसपास है, 25-26 गाड़ी, और यहाँ पे भी 20-30 रुपये का उछाल देखने को आज मिला है। गड्ढा आलू 621 से लेके और 700 रुपये तक बिका है और यहाँ पे छट्टा आलू बिका है 680 से लेके 760-70 रुपये तक बिका है बढ़िया क्वालिटी का। और हॉलैंड आलू यहाँ बढ़िया क्वालिटी का होता है फर्रुखाबाद में, वो बिका है 950 रुपये तक, तो यहाँ पे भी उछाल देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं किसान भाइयों मदुरै मंडी में। मदुरै मंडी में आलू 15 से 17 रुपये किलो यहाँ पे बिका है। और बाराबंकी की बात करें तो बाराबंकी में आलू जो लूज आलू है वो बिका है सवा आठ सौ से साढ़े आठ सौ रुपये और बिल्टी बिकी है सवा नौ सौ से साढ़े नौ सौ रुपये। अब यहाँ पे भी थोड़ी डिमांड आती हुई दिख रही है बाराबंकी में, लेकिन यहाँ डंप खत्म हो चुकी है। कोल्ड लगभग आठ दिन के बाद कोल्ड खुल जाएंगे यहाँ पे बाराबंकी में, ठीक है, ये बहुत अच्छा है। तो देखिए काफ़ी लोग मुझसे ये कहते हैं कि अब देखना ईद के बाद कोल्ड खुल जाएंगे। ये तो मैंने उन लोगों को बताया था कि ईद के बाद हर जगह कोल्ड खुलने की बात चल रही है, जैसे अलीगढ़ में तो ईद के बाद ही कह रहे हैं कोल्ड खुलने की। जो कोल्ड पहले खुलते हैं वो उन्होंने कह दिया ईद के बाद ही खोलेंगे, क्योंकि जो व्यापारी लोग हैं वो कह रहे हैं कि हम व्यापार अपना ईद के बाद ही करेंगे, अब ज़्यादा कुछ टेंशन लेने वाले हम है नहीं है, तो व्यापार करेंगे ईद के बाद। तो ईद के बाद कोल्ड खुल जाएंगे, आवक बढ़ जाएगी मंडियों में, मतलब आवक बढ़ने लगेगी। तो काफ़ी लोग कहेंगे जब आवक बढ़ेगी तो मार्केट गिर सकता है। तो देखिए ऐसा भी नहीं है जो आप सोच रहे हो, क्योंकि अब आवक बढ़ेगी तो सीधी बात है कहीं ना कहीं डिमांड भी बढ़ेगी। अब काफ़ी लोग कहेंगे गर्मी में डिमांड कहाँ से बढ़ेगी, तो भाई बहुत बड़ा जो क्षेत्र है, मतलब बहुत बड़े एरिए में जो भाई मुस्लिम भाई हैं वो रमज़ान रहे थे, अब वो रमज़ान उनके ख़त्म हो चुके हैं, तो वहाँ से भी कुछ खपत बढ़ के आएगी। इधर आपकी गाड़ी बढ़ेंगी तो उधर खपत भी बढ़ेगी, तो ये सब बैलेंस बन के चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और मैं तो ये कहता हूँ, सीधी बात तो ये है, किसी व्यापारी भाई ने अगर आलू हमारा खरीद लिया छः सौ रुपये पैकेट, तो वो किसी भी अपनी मंडी में किसी भी आड़तिया से ये नहीं कहेगा कि पाँच सौ चल रहा है तो पाँच सौ ही बेच दो। वो यही कहेंगे कि मेरा छः सौ खरीदा हुआ है, सवा छः सौ, साढ़े छः सौ तो मुझे बेच के रेट दीजिए। वो यही कोशिश करेंगे मतलब आड़तियों से। तो इससे बहुत कुछ माहौल अपने आप में बना रहेगा, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, घबराने की कोई भी बात नहीं है। किसान अगर आप घबरा जाओगे, आलू आप कोल्डों से भी काफ़ी तेज़ी से निकालोगे तो फिर क्या है, फिर तो सीधी बात है कि मंडियाँ टूटनी तय है। तो इस वजह से जितनी ज़रूरत है अपना आलू ज़रूर बेचें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हर महीने में अपना आलू बेचते रहें, धीरे धीरे आलू बेचते रहें, अच्छा मुनाफा आपको मिलते रहेगा। किसी की बातों में आने की कोई ज़रूरत ही नहीं है हमको, हमें तो हर भाव लेना है मार्केट का, ठीक है, मार्केट का हर भाव लेंगे हमें फ़ायदा रहेगा। अब मुझे एक बात बताइए, मैं वहाँ पे गया था जहाँ डंप लग रही है, और और मैंने अपनी आंखों से वो किसान देखे थे जिन्होंने 20 बीघा आलू किया, बीसों बीघा का आलू खेत से ही बेच दिया। अब उनको मुझे एक बात बताइए, 20 बीघा का आलू खेत से बेच दिया, उन किसान भाइयों को आज की डेट में क्या मिला? केवल और केवल कर्जा मिला उनको, पैसा तो कुछ मिला ही नहीं है। पैसा तो अब मिल रहा है। अगर 10 बीघे का वो बेच देते, 10 बीघे का डंप लगा देते, तो आज वो लगभग पहले उन्होंने बेच दिया सौ रुपये पैकेट, आज बिक रहा है साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये पैकेट। तो एवरेज में उनका आलू आ जाता ढाई सौ रुपये पैकेट। तो जो उन्होंने ढाई सौ रुपये कुंटल बेचा है वो आ जाता उनका ढाई सौ रुपये पैकेट वाला सिस्टम आ जाता। तो मैं इसलिए कहता हूँ कुछ किसान भाई बहुत ज़्यादा आलू कर तो लेते हैं, लेकिन बेचने में समझदारी जरूर दिखाएं, बहुत कुछ दिखाएं। अब काफ़ी लोग बोलते हैं कि यूट्यूब वाले किसानों को आलू बेचने नहीं देंगे। भैया यूट्यूब वाले तो खुद किसानों से कहते हैं कि हर भाव में आलू को बेचते रहो, रुको मत, बस सीधी बात ये है। और ऐसा भी ना हो कि पूरा आलू बेच दो, और ऐसा भी ना हो कि पूरे रुक के बैठ जाओ। अगर अच्छा भाव लेना है तो हर किसी को आलू बेचना होगा। चाहे मैं सो मैं भी आलू बेचूंगा, मतलब मुझे भी आलू बेचना पड़ेगा, तभी मैं और आलू का अच्छा भाव ले पाऊंगा, ठीक है। अब देखिए आलू का रेट जैसे सूर्या की बात करें, अच्छा खासा चल रहा है, आठ सौ रुपये नौ सौ रुपये तक चल रहा है, साढ़े सात सौ तक चल रहा है। तो अगर मुझे साढ़े सात सौ आठ सौ रुपये मिल रहे हैं तो मैं तो बिल्कुल बेचने की कोशिश करूंगा। एक लॉट बेचूँ, कुछ तो हल्का हूँ, हर महीने एक कुछ ना कुछ बेचता रहूँ, चाहे किर्री बेचूँ, चाहे गुल्ला बेचूँ, चाहे कुछ भी बेचूँ, मतलब बेचते रहना चाहिए आलू को अपनी अपनी स्थिति के आधार पर। और देखिए साई भी चल रहे हैं, ये 2023 है, 2024 में चुनाव है, सरकार भी चाहेगी कि अपने किसानों का आलू सही रेट में बिकते रहना चाहिए, ठीक है। लेकिन हमारे किसान भाइयों पूरा सहयोग कर रहे हैं और किसान भाई जैसे आलू बेचते रहेंगे उनको आगे चल के बहुत अच्छा मुनाफा होता रहेगा। हो सकता है जब आप आलू को यहाँ से बेचना शुरू करें तो हो सकता है आगे वाले टाइम में आपको भी फ़ायदा मिले, हमको भी फ़ायदा मिले, हर किसी किसानों को फ़ायदा मिले, ठीक है। लेकिन अपनी समझदारी से काम लें, किसी की ज़्यादा बातों में अफवाह में ना आएँ। बहुत लोग तो आपको तरह तरह की बातें बताएंगे, क्योंकि आप ये सोच लें कि देखिए मैं तो ये जानता हूँ कि जब मुझे नहीं पता है आने वाले भविष्य में क्या होगा तो मैं और किसी की बात भी नहीं मानता हूँ कि और कोई क्या बता रहा भविष्य में क्या होगा। केवल और केवल इतनी बात मानी जा सकती है दो चार दिन की आगे की, बस। ज़्यादा कुछ बातें आपको मानना ज़्यादा अच्छा नहीं है कि भविष्य में ये हो जाएगा। अब मुझे एक बात बताइए, जो व्यापारी लोग आलू खरीदते हैं आपके कोल्ड में, अब मान लीजिए जो व्यापारी आपके कोल्ड से आलू खरीद रहा है आगरा से और उनको आलू ले जाना है तुम्हारे चेन्नई वगैरह, तो वहाँ पर दो तीन दिन तो लग जाते हैं उनके आलू को पहुँचने में। लेकिन व्यापारी आलू आज खरीद रहा है, मंडियों में तीन दिन बाद जाएगा तो वहाँ क्या रेट रहेगा? समझ रहे बात को क्या मैं कहना चाह रहा हूँ? मंडियों में क्या रेट रहेगा तीन दिन बाद, लेकिन वो आलू आज खरीद रहे हैं तो वो दो तीन चार दिन के अंतराल पे तो खरीद सकते हैं आलू को, लेकिन वो ये सोचे आज मैं खरीद लूँ आने वाले भविष्य में क्या होगा, तो ऐसा बिजनेस नहीं चल सकता है। इसके लिए तो फिर अपना बहुत बड़ा रिस्क होता है, या तो आर या पार, सीधी बात रहती है हमारी। तो किसान भाइयों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और आगे चल के आपके लिए ऐसी जानकारी मिलती रहेगी और नई नई जानकारी चैनल पर मैं लाता हूँ। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मैं विकास गौड़, नमस्कार।